नमस्कार दोस्तों, बर्निंग्स में आपका स्वागत है। होप करते कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आ, आज ही के दिन 2015 में आ, मेरा एक सपना था, बचपन से एक विश था जो कि अधूरा रह गया, क्योंकि आ, बचपन से एक इच्छा थी कि आगे बड़ा होंगे, आगे कुछ करेंगे तो डॉक्टर कलाम सर से मिलेंगे, पर उनसे मिल नहीं पाए। लेकिन मैं क्यों इस वीडियो में उनकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि उनका जो जीवन और उनका जो वो वॉइस, वो जो बताए हैं, उससे एक चरित्र निर्माण बहुत बड़ा योगदान है। मैं अपने चरित्र निर्माण की बात कर रहा हूँ। अब मैं जीवन में अभी क्या किया हूँ, किस पोजीशन पे पहुँचा हूँ, क्या वो सफलता का पैरामीटर है या नहीं, ये मुझे नहीं पता है, एंड मैं उसे डिस्कस भी नहीं करना चाहता हूँ। मैं नहीं बताना चाहता हूँ कि क्या है क्या नहीं, ये सब चीज़ें मुझे नहीं उतना ज़्यादा नहीं प्रभावित करती है, क्योंकि अगर मैं तुम्हें, तुम्हें मैं पसंद हूँ या तुम्हें मेरी बातें समझ में आती हैं, इसका मतलब है कि मैंने भी किन्हीं से सीखा है। मैं ऐसा पैदा नहीं हो गया मतलब ज्ञानी, और मे-, उ-, मेरे उस सीख के लिस्ट में वो जो है वो बचपन से ही है। क्यों बचपन से है? क्योंकि हम जिस जगह से आए हैं, हम हाई स्कूल, मिडिल स्कूल, गांव के उस सरकारी विद्यालय से पढ़े हुए लोग हैं। हमारे पास जो एग्जाम्पल होता था बचपन में, वो डॉक्टर कलाम सर ही होते थे। जब Teacher हमें बताते थे कि अगर सपने उनकी तरह सोचो, उनकी तरह बनो, ट्राई करो उनके रास्ते पे चलने का, तो उससे ना हमारे अंदर एक स्पार्क जग-, जगता था। और वो हमें हमेशा बताते थे कि कोई बात नहीं है, तुम सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हो, वो भी ऐसे ही पढ़े थे, मतलब वो बहुत बहुत ज़्यादा गरीबी देखे थे, वो इतने किलोमीटर जाते थे अपने Teacher के पास पढ़ने के लिए सुबह के टाइम में, ताकि, तो ये सारी कहानियाँ हमें लगता था कि हमारी कहानी है, और हमें लगता था कि अगर ये हमारी कहानी है तो हम भी आगे बढ़ सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइफ में ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि तुम अपने आप को तभी रिलेट कर पाओगे जब तुम्हें लगेगा कि यार हमारी कहानी इसके जैसा है, अगर ये यहाँ पे जा सकता है तो अपन भी जा पाएंगे। और यही Motivation था। बहुत ज़्यादा, बहुत सुना हूँ उनको, मतलब उनके हर, मतलब आप सोचो सिंपली मैं अप, अप, अपना एक, एक सीक्रेट है जो मैं खोल देता हूँ। रात को सोने से पहले बहुत लोग गाना सुनते हैं। मेरे अंदर ऐसी एक ऐसा टाइम आया था, इतना ज़्यादा मेरे अंदर मैडनेस, पागलपन आ गया था सपने को लेके कि मैं उनकी बातें ईयरफोन में लगा के सुनता था रात को सोने के टाइम में भी। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, उनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। I don't know क्यों हम मिस कर दिए हैं, मतलब मुझे नहीं पता है कि हम सुनते हैं या नहीं, I don't know. जानते सब हो, उनके बारे में सबको पता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि उनके स्पीच को किसी ने लूप पे अगर सुना हो तो वो रिलेट कर सकता है। जब उनके वो भाषण को, वो जब स्पीच देते थे, यूथ को स्पीच देते थे, और उसमें जो वो पावर था, उसको रिलेट कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है दोस्त। ट्राई करना सुनने का। अगर तुम एक सपने ओरिएंटेड बच्चा हो, तुम्हें सपना देखना पसंद है और चाहते हो कि उसे पूरा करना, I don't know मैं पूरा करूंगा या नहीं करूंगा, पता नहीं मुझे, I don't know, ठीक है। और मुझे लगता है कि जीवन में अभी मैंने कुछ नहीं किया है। किसी एग्जाम को निकाल लेना, एग्जाम की तैयारी कर लेना, ये सब बहुत ही छोटी सी चीज़ है दोस्त। पैकेज, सीटीसी, ये सब बहुत ही इत-, इत्तू सा चीज़ होता है। तो आज के वीडियो में मैं ट्राई करूंगा उनकी चार बात जो ट्राई करना अपने लाइफ में रखने का। मैं तो यूज कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं, लेकिन मैं उसी चार बातों को लेके आगे बढ़ रहा हूं। You have to a good, I mean great aim, एक, एक लक्ष्य होना चाहिए, एक लक्ष्य होना चाहिए तुम्हारे, हमारे पास एक लक्ष्य, मेरे पास भी है, हम सबों के पास होना चाहिए। वो लक्ष्य ये नहीं होना चाहिए कि नौकरी लेना है, this is short term, long term goal होना चाहिए। नौकरी लेंगे उसके बाद क्या, उसके बाद क्या। अगर, अगर, अगर अभी आपका एक सपना है कि एक नौकरी लेना है, मान लेते हैं किसी जगह पे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, तो एक अल्टीमेट गोल क्या होना चाहिए, ग्रेट एम इतना होना चाहिए कि आपको पावर लगे उसके लिए। दूसरी बात, उसके लिए आपको नॉलेज एक्वायर करना पड़ेगा, कंटिन्यूअसली एक्वायर नॉलेज, क्योंकि आप ऐसे नहीं है कि आप सपने देख लेंगे और वो सपने ऐसे पूरे हो जाएंगे, नहीं। आप हमें, हमें लर-, हमें पढ़ना पड़ेगा, किताबें पढ़नी पड़ेगी, डॉक्यूमेंट्री देखना पड़ेगा, वीडियोस देखने पड़ेंगे, पीडीएफ्स पढ़ने पड़ेंगे, लोगों से सुनना पड़ेगा। नॉलेज, वो किताब का MCQ सॉल्व करना is not, I am not talking about that one. Knowledge मतलब अलग-अलग तरीके से ये दिमाग कैसे काम करता है, हम हमेशा सेल्फ मोटिवेटेड कैसे रहेंगे, हम इस, इस एरिया में कैसे अपने आप को एडुकेट करेंगे, हम फाइनेंशियली कैसे अपने आप को एडुकेट करेंगे। ये हुआ continuously acquire knowledge toward your dream, toward your aim. Hard work का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। लोग कहते हैं smart study, smart study is okay, but hard work is hard work. College में चार साल मिले, हम हार्ड वर्क नहीं करते हैं। मैं खुद को भी कभी-कभी अपने आप को गाली भी देता हूं कि मैंने भी बहुत टाइम वेस्ट किए। मतलब खुद को कभी गुस्सा आता है कि मैंने वो टाइम बहुत क्यों वेस्ट कर दिया। I don't, मतलब बोलना नहीं, मतलब टाइम वेस्ट हम करते हैं। क्यों हमें लगता है सेमेस्टर में तो हम अच्छे, अच्छा खासा मार्क्स ला ही रहे हैं। अरे भाई, मार्क्स लाना कोई, कोई काम नहीं आएगा उस मार्क्स का। आठ और नौ के बीच में मार्क्स हैं, तब मैं बोल रहा हूं घंटा कोई उस मार्क्स को नहीं पूछता है। ट्रस्ट मी, कंटिन्यूसली एक्वायर, पहला great aim, continuously acquire knowledge, hard work and perseverance. मतलब आपका एक दृढ़ होना चाहिए, आपका दृढ़ता बहुत जरूरी है। चार दिन पढ़ना बहुत आसान है, एक महीने पढ़ना बहुत आसान है, कंटिन्यूसली चार साल, लगातार चार साल ना पढ़ना इतना आसान नहीं है। और अगर मैं आज कह रहा हूं, अगर कोई भी स्टूडेंट बीटेक के फर्स्ट ईयर से फाइनल ईयर ना डेडिकेशन के साथ दे लेना, कोई उसे नहीं रोक सकता है। ट्रस्ट मी, उसे कोई नहीं रोक सकता है। उस चार साल के बाद वो बोलेगा कि आ, वो जब जहाँ जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा होगा उसके साथ आईआईटीएन और एनआईटीएन सब काम कर रहे होंगे, तो फिर उसे समझ में आएगा कि आईआईटीज, आईआईएम ये सब जो होता है ना, हो एक टाइम तक ही है, उसके बाद वही आ, आ, मार्केट में रहेगा जिसके पास नॉलेज रहेगा। सो, मैं आज भी उन्हें याद करता हूं। आप जहां पे भी है उन्हें याद करिए, उनसे कुछ सीखिए। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। और वो भी ऑब्वियसली वो महान इंसान <laughs> रुकने वाले तो है नहीं। Thank you God, signing off.